अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my youtube channel. मैं हूं नाज़ और आप देख रहे हैं आपका अपना channel unique design by Naaz. Friends, आज की इस वीडियो में हम डिज़ाइनर कुर्ती बनाने जा रहे हैं प्लेन कपड़े में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको कुर्ती कटिंग कर कर रख लेनी है सिंपल, और उसके बाद मैंने यहाँ पर मोती और ये जो सिंपल रील होती है, धागा जो हम सिलाई में यूज़ करते हैं वो मैंने धागा ले लिया है। और ये कुर्ती देखिए आपको फ्रंट पार्ट ले लेना है कुर्ती का, तो ये आर्म होल हम बाद में कटिंग कर देंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर नेक का निशान लगाऊंगी। तो जैसे कि यहाँ पर देखिए कि हमें एक निशान लगाना है जो हम ताबीज़ बनाएंगे इसमें, तो वो आपको देख लेना है कि कितना आप रखना चाहते हो उसकी लेंथ। तो मैं यहाँ पर यहाँ पर मैं रख रही हूँ साढ़े बारह इंच, ठीक है। एक इंच हमारे सिलाई में भी जाएगा फोल्डिंग में कपड़ा, तो हम साढ़े बारह इंच पर एक निशान लगाएंगे। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको नेक देख लेना है कि नेक हम कितना रखेंगे, तो थ्री एंड हाफ पर मैं नेक रख रही हूँ। एंड उसके बाद जो हम कपड़ा इसके ऊपर से लगाएंगे तो वो होगा यहाँ पर देखिए फाइव इंच का, यानी कि फाइव इंच चौड़े हम जो है कपड़ा कटिंग करेंगे। तो ये निशान देखिए हमें लगाना है। एंड उसके बाद देखिए यही निशान हम बिल्कुल इसी हिसाब से दूसरे कपड़े पर कटिंग करेंगे। तो इसका जो बचा हुआ टुकड़ा है वो आपको ले लेना है, बचा हुआ कपड़ा हमें ले लेना है इसमें। और इस पर देखिए मैंने एक टुकड़ा ले लिया है और इसका एक हिस्सा मैं अभी ले लूँगी, ठीक है। तो अच्छे से इस पर प्रेस व्रेस कर लीजिए आप, अगर इसमें सिलबटे हैं तब आप प्रेस कर कर ही लीजिएगा। पहली बार अगर आप बना रहे हो और नए हो बिल्कुल सिलने वाले, तब आप प्रेस का यूज़ ज़रूर से कीजिएगा। तो मैं एक टुकड़ा इसमें से ले लेती हूँ जो बिल्कुल ठीक है, वो टुकड़ा मैंने ले लिया है। उस तरीके से फोल्ड कर कर मैं इसको रख लूँगी, ठीक है। और उसके बाद जैसे कि हमने कुर्ती पर निशान लगाए हैं, ठीक उसी तरीके से हमें इस पर भी निशान लगाने हैं। तो जैसे कि देखिए यहाँ पर हमने इसकी चौड़ाई ली थी फाइव इंचेस, ठीक है। तो फाइव इंच में हमारा कुछ फोल्डिंग में भी जाएगा, तो मैं यहाँ पर फाइव एंड हाफ इंच कर कर ले रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से एक निशान आपको ये लगा देना है और आपको लेंथ देख लेनी है कि लेंथ आपकी कितनी लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव एंड हाफ की हमने चौड़ाई ले ली है। अब यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले लेंथ देख लेनी है। तो लेंथ जैसे कि मैंने ट्वेल्व एंड हाफ इंच ली थी, तो साढ़े बारह इंच पर ही आपको इस तरीके से निशान लगा देना है। और इसकी चौड़ाई जो है आपको थोड़े कम कर कर लेना है। तो यहाँ से हमने फाइव एंड हाफ रखी थी, अब मैं यहाँ पर फोर इंच रख रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से अब इन निशानों को अच्छे से आपको मिला देना है। तो अच्छे से एक स्केल ले लें और यहाँ पर बिल्कुल एक स्ट्रेट में एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से हमें ऊपर की साइड चौड़ी चाहिए और नीचे की साइड हमें जो है इससे थोड़ी पतली चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमने निशान लगा लिए हैं। अब उसके बाद आपको इन्हीं निशानों पर जो है कटिंग कर देना है। तो जैसे कि यहाँ पर थ्री एंड हाफ का मैं यहाँ पर नेक बना रही हूँ, ठीक है।
और इसकी लेंथ मैं ले रही हूँ फोर इंच की। तो इस तरीके से आप अपने जिस तरीके से भी निशान आप लगाना चाहते हो, यानी कि डीप नेक बनाना चाहते हो, तो उस हिसाब से आप नेक रखिएगा और निशान लगाइएगा। तो फ़िलहाल तो आप जिस तरीके से भी नेक रख रहे हो पहले उस तरीके से नेक का निशान लगा लीजिए, तो फिर एक अंदाज़ा हो जाता है कि किस तरीके से हमें कितना कपड़ा चाहिए होता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से जो है आपको कटिंग कर देना है। तो ये हमने अच्छे से अपना ताबीज़ जो है कटिंग कर कर रख लिया है। तो नेक अभी आपको कटिंग नहीं करना है, पूरे कपड़े को अच्छे से खोल लेना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, तो इसमें मैं कुछ लाइन ड्रॉ करूँगी और उस पर हम जो है अपनी रील चलाएंगे, यानी कि जो सिंपल धागा है। तो मान लीजिए ये हमारा नेक यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है। तो इतने में हमारा ये नेक आ जाता है। और उसके बाद मैंने ये फंटी ले ली है, तो इससे देखिए इस तरीके से हमें तिरछी तिरछी यहाँ पर लाइन ड्रॉ करनी है। तो यहाँ पर जितनी फंटी की चौड़ाई है उसी के अकॉर्डिंग मैं इसकी चौड़ाई रख रही हूँ। देखिए फुल इस तरीके से लाइन से लाइन मिला लें आप, फंटी को बिल्कुल लाइन पर रखिएगा और उसके बाद दूसरी लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा, तो बिल्कुल बराबर की आएंगी, कोई भी छोटी या बड़ी नहीं आएगी, ठीक है। चौड़ाई बिल्कुल सेम रहेगी। तो इस तरीके से अच्छे से आपको यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेनी है सारी, एक एक लाइन अच्छे से मैं आपको ड्रॉ कर कर दिखाऊंगी। और यहाँ पर मैंने जो नेक का निशान लगाया है वो एक अंदाजे के लिए लगाया है कि हाँ भाई यहाँ पर हमारा नेक आ जाएगा, तो किस हिसाब से हमें कटिंग करना चाहिए। और लाइन आपको पूरे में अच्छे से ड्रॉ कर लेनी है, क्योंकि लाइन जो है हम है पूरे कपड़े में बनाएंगे, उसके बाद जो हम नेक बनाएंगे तो उसमें चली जाएंगी, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, एक लाइन हमने इस तरीके से ड्रॉ कर ली है। उसके बाद देखिए एक लाइन हम इस तरीके से ड्रॉ करेंगे, मतलब हमें यहाँ पर चार खाने बनाने हैं, ठीक है। इस तरीके से हमें यहाँ पर जो है ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो फंटी के हिसाब से ही आप इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर कर के रखिएगा, बहुत अच्छी बनेगी इस तरीके से। और जो है फंटी एकदम सीधी होनी चाहिए। और वीडियो अगर आपको ज़रा भी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर देना। और अगर आप लोग सिलाई सीखना चाहते हो इसी चैनल के ज़रिए, तब आप चैनल पर जाइएगा और वहाँ पर प्लेलिस्ट बना हुआ है फुल सिलाई कोर्स का, तो वहाँ पर एक एक सिलाई आपको, सॉरी एक एक के मतलब जो है स्टिचिंग, कपड़े की कटिंग एंड स्टिचिंग मिल जाएगी। चाहे आप कुर्ती की कटिंग ले लीजिए, प्लाजो की कटिंग ले लीजिए, सलवार की, जो भी आपको चाहिए होगी सारी इसमें मिल जाएंगी, तब जाकर आप सीख सकते हो। अब देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से लाइन ड्रॉ कर दी है। अब मैंने ले ली है यहाँ पर रील। अब आप पूछोगे ये रील कौन सी है, तो मैं बताऊंगी कि ये रील जो है सिंपल वाली रील है जिसे हम स्टिचिंग करते हैं कपड़े की, ठीक है। अब एक अखबार ले लेना है आपको और ये मोती ले लेने हैं, ठीक है। तो अखबार को जो है मैं डबल कर कर यहाँ पर ले रही हूँ, आप कोई सा भी पेपर यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, तो आप न्यूज़पेपर लें या फिर कोई भी सिंपल पेपर ले लें। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए इसके नीचे आपको रख लेना है पेपर को और उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो लाइन हमने ली है तो इन पर हमें सिलाई करनी है, ठीक है। तो अभी जैसे कि मैं आपको बताऊं, मैंने यहाँ पर जो है धागा यूज़ कर रही हूँ मैं, तो ये मैं ब्लैक रील है उसको यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। तो ये ब्लैक रील मैंने डाल ली है और जो सिटिल है उसमें भी हमारा देखिए ब्लैक ही धागा रहेगा और ऊपर मशीन है उसमें भी ब्लैक ही धागा रहेगा। और उसके बाद आप पेपर को देखिए हटने ना दें और उसके बाद यहाँ पर अच्छे से सिलाई चला लें। अब यहाँ पर देखिए मैं जो सिलाई कर रही हूँ तो मेरी सुई यहाँ पर अच्छी नहीं है, अभी उसकी नोक है हल्की सी टूट गई, इसलिए कपड़े को ख़राब सा कर रही है, तो मैंने वो जो है रिमूव कर दिया है और सुई को मैंने चेंज कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर सिल रही हूँ, ठीक है। तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा आसानी के साथ ये धागा चल जाता है। आ, कुछ लोग पूछते हैं कि हमने कौन सा धागा यूज़ किया है, तो मैं एक बार आपको दोबारा बता दूं कि मैंने ये सिंपल धागा ही यूज़ कर रही हूँ। जैसे हम स्टिचिंग करते हैं तो जब हम स्टिचिंग कर लेते हैं उसी धागे से तो, तो भाई कढ़ाई क्यों नहीं हो सकती है, उसी धागे से हो जाएगी ना। और इस तरीके से देखिए आपको यहाँ पर डबल सिलाई लगा ली, मतलब मैं ट्रिपल सिलाई लगा रही हूँ, ठीक है। तो तीन बार मैं यहाँ पर सिलाई लगाऊंगी और बिल्कुल सिलाई हटनी नहीं चाहिए, इसी तरीके से आनी चाहिए। इससे क्या होगा, जब हम ट्रिपल इस पर सिलाई लगा लेंगे तो ये धागा अच्छे से दिख पाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको अच्छे से सिलाई कर लेनी है और काफ़ी अच्छे से धीरे धीरे आपको यहाँ पर सिलाई करते जाना है, ठीक है। और यहाँ से देखिए आप धागा ना तोड़ते हुए दोबारा इधर से ऐसे फोल्ड कर लीजिए सिलाई को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ऐसे आपको दूसरी सिलाई भी इसी तरीके से लगा लेना है और आपको कपड़े को खींचना नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर पेपर साथ में होता है तो कपड़ा खींच नहीं पाता है, अगर आप खींचोगे तो लाइन जो है टेढ़ी मेढ़ी सिलाई होगी उस पर, ठीक है। तो मैं बिल्कुल भी इसको खींचूंगी नहीं, बहुत ज़्यादा सिंपल सा मैंने जो है हाथ के ज़रिए से मैं बस इसको सिलाई कर रही हूँ, खींचना बिल्कुल भी नहीं है। और इसी पर आपको दूसरी सिलाई कर देनी है, यानी कि ट्रिपल ट्रिपल इसी तरीके से आपको सिलाई इस पर करते जाना है, ठीक है। मैंने एक नेक पर कढ़ाई की थी इसी धागे के ज़रिए और मैंने सितारे भी लगाए थे, साथ ही साथ मशीन से मैंने सितारे भी लगाए हैं। तो वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तब आप देख सकते हो, वैसे तो काफ़ी लोगों ने उसे देखा है। तो इस तरीके से देखिए हमने ये तिरछी लाइन ड्रॉ कर दी है। अब दूसरी साइड से देखिए जो दूसरा हमने निशान लगाया है तो उस पर भी बिल्कुल ऐसे ही आपको सिलाई कर देनी है। ट्रिपल मैं यहाँ पर सिलाई लगाऊंगी, ठीक है। तो अच्छे से बिल्कुल सीधी सिलाई का आप यूज़ करें। अब देखिए मैं बिल्कुल भी नहीं खींच रही हूँ कपड़े को, कपड़ा बिल्कुल सीधा है और खींचना नहीं है आपको, तब बहुत अच्छे से यहाँ पर सिलाई आती है। अगर आपने खींचना शुरू कर दिया कपड़े को तब ये टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, क्योंकि अखबार होता है तो नहीं खींच पाता है कपड़ा, ठीक है। तो आपको खींचना नहीं होता है, बस अपने हाथ के ज़रिए आपको रोकना होता है कपड़े को, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर सिलाई लगानी है। और अगर आपकी मशीन ठीक नहीं है, आप जो आ, मैं आपको बताऊं, अगर आपकी मशीन ठीक नहीं है तब आपको दिक्कत आ सकती है, और बिल्कुल फिक्स है आपकी मशीन, बिल्कुल सेटिंग ठीक है, तब आप अच्छे से इस पर सिलाई कर सकते हो। और जो रेशम होता है ना, तो सिल्क थ्रेड होता है, जो सिल्क वाली जो रील होती हैं, तो उससे भी आप इस यहाँ पर स्टिचिंग कर सकते हो। तो उस पर हल्की सी प्रॉब्लम आती है, अगर आपकी मशीन ठीक नहीं है तो वो कट कट करती रहती है, ठीक है। उस वाले धागे को जो है रेशम वाला धागा होता है तो वो कट होता रहता है, तब आप जो है उससे भी चला सकते हो, कोई भी इशू नहीं है उसमें, आप अच्छे से सिलाई कर सकते हो। बट मैं यहाँ पर सिंपल धागा यूज़ कर रही हूँ। मैंने अभी यहाँ पर अच्छे से सारी लाइन अच्छे से ड्रॉ कर ली है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको देखिए ऐसे फोल्ड कर लेना है सीधी तरफ से ऐसे। और अभी मैं इसको एक बार और कटिंग करूँगी, ठीक है, क्योंकि हमने इसको एक्स्ट्रा करके ही कटिंग किया था, ठीक है। तो उसके हिसाब से मुझे इसको थोड़ा और कटिंग करना है, ठीक है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर फाइव इंच लेना है तो फाइव इंच ले लिया है, और लेंथ में यहाँ पर साढ़े बारह इंच की ले रही हूँ, और उसके बाद यहाँ पर देखिए फोर से मैं थ्री कर रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ऐसे यहाँ पर कटिंग करना है। अब आपने अगर ये कपड़ा कटिंग कर लिया तो पहले कुर्ती को ऊपर देख लें अच्छे से रख कर कि बिल्कुल हमारे जो शोल्डर है उसके बराबर तो नहीं आ रहा है, ठीक है। तब आप उसी हिसाब से कटिंग कीजिएगा। तो मुझे हल्का सा ज़्यादा लगाइए, मैं अभी इसको कटिंग कर रही हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से अच्छे से कटिंग कर लीजिएगा। लेंथ है टोटल मैंने उतनी ही ली है जितनी मैंने बताई थी, बट हमने थोड़ा एक्स्ट्रा करके लिया था ना, बस वही कटिंग किया है। उसके बाद ये मोती लेने हैं तो मोती आपको यहाँ पर लगा लेने हैं, बट उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी पहले यहाँ पर नेक का निशान लगा लीजिएगा आप, ठीक है। अगर आप पहले से ही नेक का निशान लगा कर रखोगे तो आपके जो मोती हैं बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं लग पाएंगे, छुटाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पहले देखिए मैं ये पेपर है इसको हटा देती हूँ, ठीक है। साइड साइड से मुझे हटाना है, पूरा पेपर आप अच्छे से हटा लें या फिर इसको पानी में भिगो दीजिए तो सारा पेपर जो है ख़ुद से ही हट जाएगा, क्योंकि ये डबल पेपर मैंने इस पर लगाया है तो इतने जल्दी नहीं छूटता है। तो मैं इसको अच्छे से रिमूव कर लूँगी इस पेपर को। और हमने अच्छे से देखिए हटा दिया है पेपर को। अब आपको क्या करना है, साइड से इसको आपको फोल्ड करना है इस तरीके से, ठीक है। फिर इसके ज़रिए आप इसको फोल्ड कर लें तो काफ़ी बेटर रहेगा। तो इस तरीके से देखिए मैं अच्छे से फोल्ड कर रही हूँ यहाँ पर, और चारों तरफ से मतलब तीनों साइड से आपको अच्छे से फोल्ड कर लेना है इसको, ठीक है। दूसरी साइड से भी ऐसे ही फोल्ड करना है सेम तरीके से। ऐसे फोल्ड करने के बाद अब देखिए दूसरी साइड से भी ऐसे ही आपको फोल्ड कर लेनी है। जो कम चौड़ी वाली साइड है वो आपको फोल्ड कर लेनी है, और जो चौड़ा वाला साइड है वो हमारे नेक की तरफ आएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है ताकि आप उल्टा ना कर दें, इसीलिए मैं आपको समझा रही हूँ, ठीक है। और यहाँ से देखिए जो कम चौड़ाई वाली साइड है, यानी कि जो हमने फोर इंच लिया था नीचे की साइड, तो ये वो वाला साइड है, तो इधर से फोल्ड कर लीजिएगा। ऊपर से हमने फाइव इंच लिया था, वो वाला साइड आपको नहीं फोल्ड करना है क्योंकि वो हमारे नेक में दब जाएगा, ठीक है। शोल्डर जब हम बंद करते हैं तब दब जाता है। तो इस तरीके से तो हमने ले लिया है ये कपड़े को। अभी आपको क्या करना है, अच्छे से इसको कुर्ती में आपको सेट करना है। बट कुर्ती में हम सेट किस तरीके से करेंगे, सबसे पहले तो आपको लेनी है कुर्ती।
कुर्ती में अटैच करने से पहले आपको क्या करना होगा, मैंने ये लेस ले ली है तो ये लेस देखिए मैं इस तरीके से लगाऊंगी। ये देखिए किनारे वाला साइड है बस वो दिखना चाहिए और बाकी की लेस नहीं दिखना चाहिए। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर लेस लगाऊंगी और ये लेस मैं यहाँ पर सुई के ज़रिए लगाऊंगी, यानी कि मैं कच्ची करूँगी, पहले इसको कच्चा कर लूँगी लेस को और उसके बाद हम एक ही सिलाई से अपनी कुर्ती में अटैच कर सकते हैं लेस और इस कपड़े को, ठीक है, एक ही सिलाई के ज़रिए। अगर आपको फिनिशिंग चाहिए कपड़े में तब आप क्या है पहले कच्चा कर लीजिए लेस को और उसके बाद आप आपकी कुर्ती में जब अटैच करोगे ना तब आप बहुत ज़्यादा अच्छे से फिनिशिंग के साथ अपनी कुर्ती को बना सकते हो, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस तरीके से अच्छे से अटैच कर लेते जाना है अपने इस कपड़े में, ताबीज़ में, ठीक है। और चारों तरफ यानी कि तीनों साइड आपको इस तरीके से लगाना है लेस को कच्चा कर कर, ठीक है। तो अच्छे से तो आपको ये कच्चा कर लेना है, आप चाहें तो ऊपर की साइड से भी लगा सकते हो लेस। उसके बाद ये मोती आपको यहाँ पर लगा लेने हैं। तो मैंने अच्छे से तीनों तरफ देखिए लेस जो है हमने लगा ली है। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए कुर्ती ले लेनी है और कुर्ती में आपको नेक कटिंग कर लेना है जिस तरीके से हमने निशान लगाया था। तो फ्रंट पार्ट लेना है आपको, उसके के बाद आपको देखिए ये आर्म होल कटिंग करना है। कुर्ती की कटिंग अगर आपको नहीं आती है तब आप कुर्ती की कटिंग सीख सकते हो चैनल पर जाकर, ठीक है। तो मैंने फ्रंट पार्ट की आर्म होल कटिंग कर ली है। उसके बाद जैसे भी हमने निशान लगाए थे तो थ्री एंड हाफ पर मैं निशान लगा रही हूँ नेक का और इसकी लेंथ मैं ले रही हूँ फोर इंचज़, ठीक है। तो ये छोटा सा नेक मैं यहाँ पर कटिंग कर रही हूँ और आप अपने अकॉर्डिंग भी कटिंग कर सकते हो, बट पहले से ही निशान लगा कर रखिएगा कि आपको किस तरीके का नेक चाहिए, ठीक है। आप पहले से कटिंग ना करते हुए नेक की इस कपड़े को पहले से ही इस पर अटैच कर देते, उसके बाद बुकरम से भी आप नेक बना सकते थे, बट ये बहुत ज़्यादा ईजी तरीका है, तब आप ऐसे भी बना सकते हो। तो इस कपड़े का आपको सेंटर इस तरीके से निकाल लेना है, ठीक है। और कुर्ती का भी सेंटर होना चाहिए, यानी कि तो देखिए कुर्ती का सेंटर हमें नज़र आ रहा है। अब इस कपड़े का सेंटर और इस, इस कुर्ती का सेंटर ये मिलना चाहिए इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पर आपको सिलाई कर देनी है। तो पहले तो मैं यहाँ पर कच्चा करूँगी। अब जो नीचे वाला कपड़ा है वो आपको सीधी साइड से रखना है, जो कि मैंने अभी उल्टी साइड से रखा है, ठीक है। और जो कुर्ती वाला कपड़ा है वो भी आपको सीधी साइड से रखना है और जो नीचे वाला कपड़ा है वो भी आपको सीधी साइड से रखना है। तो मैं यहाँ पर अभी आपको उल्टा रख कर दिखा रही हूँ, बट ऐसा नहीं है, मैंने यहाँ पर सीधे कपड़े को किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अच्छे से जो है नेक पर सिलाई लगा रही हूँ। पहले तो मैंने कच्चा कर लिया था, उसके बाद मैं यहाँ पर पक्का कर रही हूँ सिलाई से। और उसके बाद ये सिलाई हमें रिमूव कर देनी है नेक की और उसके बाद ये पलट कर जो है सीधी साइड आ जाएगा कुर्ती का। इसीलिए हमने नीचे वाला कपड़ा भी सीधी साइड से रखा है और कुर्ती का कपड़ा भी हमने सीधी साइड से रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से देखिए, ठीक है। ये जो कपड़ा है ये सीधा है और ये कपड़ा है ये देखिए उल्टा है। तो ये पलट गया, जब पलट कर आएगा तो ये सीधा हो जाएगा, ठीक है। अब ये आपको कटिंग कर देना है इस तरीके से।
आपसे गलती हो सकती है, तो बस इस बात का ध्यान रखिएगा। कुर्ती का कपड़ा भी आपको सीधा लेना है और जो ताबीज़ है उसका कपड़ा भी आपको सीधा ही रखना है, ठीक है, कुर्ती के नीचे। और उसके बाद ये पलट कर सीधी साइड ही आ सकता है, सकता नहीं आएगा, ठीक है। और उसके बाद देखिए ये पलट कर इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर अभी मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पर दोबारा मैं कच्चा करूँगी और अटैच कर दूँगी। सेंटर से सेंटर आपको मिला कर के रखना है और यहाँ पर कच्चा करते जाना है।
अब इस तरीके से अच्छे से सेंटर आपको रख लेना है, सेंटर से सेंटर मिला करके रखना है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए सेंटर इस तरीके से आपको निकालना है और ऐसे देखिए सिलाई मतलब यहाँ पर एक मार्क कर देना है। अभी जो कुर्ती की तह आपको टूटी हुई दिख रही है, यहाँ से इसको मिलाना है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए दोबारा से मैं कच्चा करूँगी लेस के साथ ही, ठीक है। और उसके बाद मैं इस पर सिलाई लगाऊँगी कच्ची वाली, ठीक है। तो यहाँ से आपको अभी बिल्कुल सेंटर बनाते हुए कच्चा कर लेना है। ये कच्चा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है अगर आपको फिनिशिंग चाहिए होती है। अभी मैंने कच्चा कर लिया है, अभी मैं यहाँ पर लगा रही हूँ सिलाई। तो तीनों साइड में इस तरीके से सिलाई लगाऊंगी। और जो नेक है ना उस पर आपको हैंड स्टिचिंग भी करना नहीं पड़ेगी, कोई भी सिलाई लगाना नहीं पड़ेगी। अच्छा सा जो है हमारा नेक सेट हो जाता है प्रेस के ज़रिए, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अच्छे से सिलाई कर देना है और उसके बाद हमारी जो कुर्ती है एकदम रेडी हो जाएगी। तो अभी मैंने यहाँ पर देखिए अच्छे से इसको सीधा कर दिया है, यानी कि यहाँ पर सिलाई भी लगा दी है। और जो अभी यहाँ पर मैंने कच्ची सिलाई लगाई है, तो दो दो हमने कच्ची सिलाई लगाई थी, इसको हमें रिमूव कर देना है। और देखिए बैक साइड से आपको एक ही सिलाई नज़र आएगी और काफ़ी ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ एक ही सिलाई आपको नज़र आएगी। तो परफेक्ट हमने नेक बना लिया है। बुकरम की भी हमने इसमें ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। अगर आप बनाना चाहते हो बुकरम से तब आप बना सकते हो। अब मैं आपको फिनिशिंग दिखाती हूँ कितनी ज़्यादा इसमें फिनिशिंग आई है। लाइन में कोई भी ज़्यादा दिक्कत नहीं आई है हमें बनाने में। तो इस तरीके से जो है आपको लेस दिखानी है हल्की फुल्की सी, एंड उसके बाद जो हमारी कुर्ती है वो तैयार है। और इसका अगर फुल वीडियो आप चाहते हो तो मैं लेकर आऊँगी, बिट ट्राउज़र लेकर आऊँगी मैं, स्लीव्स बिल्कुल फुल कुर्ती का डिज़ाइन मैं आपको दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। इसमें मैं क्या केवल आपको नेक दिखा रही हूँ। तो नेक में भी कोई दिक्कत नहीं आई है, बिल्कुल भी मैंने सिलाई नहीं लगाई है, पलट कर बिल्कुल ऐसे ही हमने अच्छे से सेट कर दिया है। और ये बैक साइड है, अब आप उसको सिल सकते हो और पहन सकते हो जैसे भी आप पहनना चाहते हो। तो फ़िलहाल तो ये था आज का वीडियो। अब कैसा लगा आज का वीडियो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, टेक केयर। और वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर दें, और अगर इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हो तो फॉलो कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, टेक केयर।